Very good evening to all of you. सभी प्यारे व्यूअर्स का वेलकम है वाई डी के Editorial क्लास में। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का सेकंड आर्टिकल The Hindu का हम पढ़ने वाले हैं। Tie at the Top इसका टाइटल है। स्पोर्टिंग आर्टिकल है, टेनिस के ऊपर लिखा हुआ है, जोकोविक, नडाल और फेडरर के ऊपर। और अपने आप में एक ऐसा आर्टिकल है जो आपको आपके लिमिट्स तक पुश करेगा। वोकैबुलरी बहुत ज़्यादा रिच है, इतनी ज़्यादा रिच है कि आपको पढ़ने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी, लेकिन ऐसे आर्टिकल भी हमें पढ़ने आने चाहिए। अपने लिमिट्स के बारे में हमें जो है बार-बार जो है चैलेंज करना चाहिए अपनी लिमिट्स को। शुरू कर लेते हैं, उसी खास अंदाज में करना। सारी वोकैबुलरी, सारी ग्रामर, सारी स्ट्रक्चर्स जो भी आज आप सीखोगे आधे पौने घंटे में, you will apply on this cloze test. छः क्वेश्चंस आपके सामने रख रहा हूँ, पहले पूरे मन से सीखो और फिर वीडियो के लास्ट में इन क्वेश्चंस को सॉल्व करवाता हूँ, सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लें इसका। चलिए शुरू करते हैं, आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है Tie at the Top, बिल्कुल टॉप पे, बिल्कुल शिखर पे एक टाई हमें देखने को मिल रहा है, एक ड्रॉ हमें देखने को मिल रहा है। टाई आप जानते हैं ना, जब दोनों टीम्स बराबर खेलती हैं, बराबर के रन बन जाते हैं क्रिकेट के मैच में, तो टाई हो जाता है। वैसे ही टेनिस की दुनिया में बराबर के ग्रैंड स्लैम आ गए हैं, टॉप पे तीन प्लेयर्स के पास एक टाई हो गया है। बात कर रहा है on Novak जोकोविच win at Wimbledon. ये जोकोविच नाम का जो प्लेयर है सर्बिया का, इसकी जीत की बात कर रहा है विंबलडन नाम के इस ग्रैंड स्लैम इवेंट में। अब इसके टाइटल पैराग्राफ से देखेंगे जोकोविक ने क्या कर दिया ऐसा। कह रहे जोकोविक is in pursuit of history, not just tournament titles. कह रहे जोकोविक नाम का जो प्लेयर है ना, ये परस्यूट ऑफ हिस्ट्री में है। जोकोविक is in pursuit of history. देखिए परस्यूट का मतलब होता है चेज, सर्च, हंट, है ना, किसी चीज़ की तलाश या किसी चीज़ का पीछा। जोकोविक हिस्ट्री बनाने के पीछे दौड़ रहा है। कह रहा है नहीं केवल नॉट जस्ट टूर्नामेंट टाइटल्स के पीछे, टाइटल नहीं चाहिए अब इसको, अब इसको बनानी है हिस्ट्री। बीस इसने जीत लिए हैं, इक्कीसवां जीतते ही हिस्ट्री का सबसे महान प्लेयर जोकोविक बन जाएगा। चलिए, सब्जेक्ट आपका जोकोविक है, वर्ब आपके इज, सब्जेक्ट और वर्ब ऐसे ही ब्लू और पिंक कलर में आपको मिलेंगे पूरे आर्टिकल के। इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत डेवलप होती है, जरूर से इसको फॉलो करें। परस्यूट वर्ड को नोट कर लेना, पीछा, सर्च, चेज, हंट, है ना, किसी चीज़ के डिज़ायर को हम बोलते हैं परस्यूट। फटाफट से मैं आपको आज के आर्टिकल के सारे वोकैबुलरी वर्ड्स दिखा देता हूँ ताकि स्मूथली आप पहले ही उनको सीख करके आर्टिकल को पढ़ पाओ। लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करके। आप जिस तलाश में इस चैनल पे पहुंचे हो, यहाँ पे आकर के पूरी होती है English को बेसिक से कैसे सीखा जाए, है ना। ठीक, अगर आपका Exam नज़दीक है एसएससी बैंक का और आप चाहते हैं कि English सेक्शन के ये टॉपिक्स कैसे अप्रोच करने हैं, आप सीखना चाहते हैं स्किल को, तो यूट्यूब पे दो प्लेलिस्ट अवेलेबल हैं, होम पेज पे ही पेड प्लेलिस्ट हैं। इसमें हंड्रेड आवर्स का कंटेंट मिलेगा आपको इन सभी टॉपिक्स के ऊपर। आप इनको देख सकते हैं एज अ मेंबर। तीन मेंबरशिप प्लान्स हैं। ज्वाइन बटन पे प्रेस करो और इस वीडियो को प्ले करना, यहाँ आपको समझाया हुआ है कौन सी मेंबरशिप में आपको क्या मिलता है। ये हमारी वोकेबलरी शीट है, आप इसको कमेंट सेक्शन से और टेलीग्राम ग्रुप से दोनों जगह से download कर सकते हो।
इस वोकैब शीट के अंदर मैं आपको बताता हूँ डिटेल के अंदर रोज़ चार से पाँच वर्ड्स, पिछले 200 वर्ड्स भी इस शीट में आपको मिलेंगे। अपना रिवीजन जो है ना बिल्कुल कंटिन्यू रखना। आज के पाँच वर्ड्स हैं enviable, caveat, snuff out, craft and guile, और एक वर्ड है प्लॉसिबल जो हम पहले कर चुके हैं, आज आप इसको जो है फिर से एनकाउंटर करेंगे। प्लॉसिबल से शुरू कर लेते हैं, पहले कर चुके हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट करना नहीं है इस पर। प्लॉसिबल आपको मैंने बताया था जो रीजनेबल हो, जो लाइकली हो, ऐसी चीज़ जो संभावित हो, जो कि पॉसिबल हो, वो कहलाती है प्लॉसिबल। इसी का एक सिनोनिम है प्रोबेबल। आज आप इस प्रोबेबल का एंटोनिम जो है इस आर्टिकल में देखेंगे इम्प्रॉबेबल। इम्प्रॉबेबल मतलब जो चीज़ प्लॉसिबल ना हो, जो इम्पॉसिबल हो, जो कि संभावित ना हो, है ना। इम्पॉसिबल को बोलते हैं इम्प्रॉबेबल। समझ गए? ये वर्ड आप अभी जो है एनकाउंटर करोगे आर्टिकल के दौरान। अगला वर्ड है एनवेबल। देखो ये वर्ड बना है एनवे नाम के एक नाउन से। एनवे का मतलब होता है, देखो एक जलन होती है इस टाइप की जिसमें आप सामने वाले से आ, किसी चीज़ के लिए जलन रखते हो, उसकी बुराई के लिए नहीं बल्कि उसके पास जो है वो आपके पास नहीं है, इस चीज़ को लेकर के जब आप जलन रखते हो सामने वाले से, वो कहलाती है एनवी। एनवी से ही हमने एक वर्ड बनाया एनवीबल, एक एडजेक्टिव, ऐसी चीज़ जो डिजायरेबल हो। मान लो आपके पास एक ऐसी ब्यूटी है जो एनवेबल है, सब इंसानों को आपकी ब्यूटी को देख करके एनवी होता है, आपकी सुंदरता को देख करके हर आदमी चाहता है काश मैं भी इतना सुंदर होता। मान लो आपके पास एनवेबल वेल्थ है तो आपके पास इतनी दौलत है कि हर आदमी चाहता है कि आप जितनी दौलत उसके पास भी हो। समझ गए ना? एनवेबल एनवी से बना हुआ एक एडजेक्टिव है जो बताता है डिजायरेबल किसी चीज़ को। Maria is a woman of enviable beauty. Maria एक ऐसी औरत है जिसके पास ऐसी खूबसूरती है जो बहुत डिजायरेबल है। हर औरत चाहती है कि मारिया जितनी खूबसूरत मैं भी बनूं। इसको आप वर्दी एक्सीलेंट भी बोल सकते हो एनविएबल नाम के जो है एडजेक्टिव को। अगला हमारा वर्ड है कैवियाट। इसको आप बहुत जगह देखोगे, थोड़ा सा एडवांस वर्ड है, सिंपल भाषा में समझाता हूँ। कैवियाट का मतलब होता है एक स्पेशल कंडीशन। इस सेंटेंस से आपको समझ में आ जाएगा। The man sold cheap second hand products with a caveat of no warranty. ये आदमी बेच, बेचा करता था, सेल किया करता था पुराने सेकंड हैंड प्रोडक्ट्स को एक स्पेशल कंडीशन के साथ जो थी नो वारंटी की। भाई पुरानी सी कार आपको दे देगा आ, बहुत ही कम दाम में, बीस हज़ार तीस हज़ार में, है ना, सेकंड हैंड कार होगी, लेकिन साथ में बोल देगा कि मेरे पास लेकर के मत आना अगर दस दिन बाद तुम्हारी कार ना चले। तो ये उसकी कैवियाट होती थी, एक वार्निंग होती थी, एक स्पेशल कंडीशन वो रखता था, एक रिस्ट्रिक्शन को लगाता था। तो कैवियाट इसी को बोलते हैं, स्पेशल कंडीशन या रिस्ट्रिक्शन, है ना। इसको आप फॉरवार्निंग बोल दो, प्रोविजन बोल दो, क्वेश्चन बोल दो। अगला वर्ड है हमारे पास snuff, snuff out. Snuff out एक फ्रेजल वर्ब होती है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को ख़त्म कर देना। चाहे तो किसी आग को बुझा दो, स्नफ आउट कर दो, चाहे किसी आदमी को मार दो, स्नफ आउट कर दो, चाहे किसी एक्टिविटी को ख़त्म कर दो, स्नफ आउट कर दो। समझ गए ना? To put an end to something, किसी भी काम को, किसी भी चीज़ को, किसी भी इंसान को, किसी भी घटना को, किसी भी हैबिट को ख़त्म करने को बोलते हैं स्नफ आउट करना।
Three fire brigades were called in to snuff out the deadly fire. तीन फायर ब्रिगेड्स को फ़ोन करके बुलाया गया, कॉल इन किया गया, फ़ोन करके बुलाया गया स्नफ आउट करने के लिए, ख़त्म करने के लिए इस घातक आग को, डेडली फायर को। समझ गए ना? आदमी को मारो चाहे आग को मारो, स्नफ आउट कहलाता है किसी चीज़ को ख़त्म करना। याद रखें इस फ्रेजल वर्ब को। लास्ट हमारे पास एक फ्रेज है क्राफ्ट एंड गाइल। देखिए ये एक है ना, चलो मैं बताता हूँ आपको। क्राफ्ट का मतलब होता है आर्ट, आपका टैलेंट। गाइल का मतलब होता है आपकी चतुराई। गायल एक जो है नेगेटिव वर्ड है, ऐसी क्लेवरनेस जो कि बहुत ज़्यादा धूर्तता होती है ना, धूर्तता, उसको बोलते हैं गायल। क्राफ्ट एंड गायल का मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो हर आदमी में होनी चाहिए, हर आर्टिस्ट में, उसमें थोड़ी सी चतुराई होनी चाहिए और थोड़ी सी आर्ट होनी चाहिए। अगर दोनों में से एक भी चीज़ नहीं है ना, तो वो आर्टिस्ट महान आर्टिस्ट नहीं बन पाएगा। तो क्राफ्ट एंड गायल को आप अक्सर साथ में यूज़ होता हुआ देखेंगे। एक नाउन फ्रेज है, आपकी चतुराई और आपकी कला को दोनों के मिश्रण को कहते हैं, मिक्सचर को कहते हैं craft and guile. The salesman use his craft and guile to close every deal. Salesman use किया करता था अपनी कला और अपनी चतुराई को हर डील को क्लोज करने के लिए, है ना। इसको आप प्रोफिशिएंसी बोल दो, ट्रिकरी बोल दो। प्रोफिशिएंसी पॉजिटिव वर्ड है, ट्रिकरी एक डिसेप्शन का मतलब धोखे का एक जो है नेगेटिव सिनोनिम है। तो क्राफ्ट एंड गाइल जो है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों से मिलकर के बना हुआ एक फ्रेज है। अब ये देखो आपके चार वर्ड्स हैं, डिटेल में बता दिए हैं। आज के आर्टिकल में आप इनको देखोगे। रिवीजन अब आपको करना है, मैं दिशा दिखा सकता हूँ आपको, घर आके रिवाइज नहीं करवा सकता। चलिए समरी टाइम। समरी शुरू करने से पहले एक छोटी सी चीज़ को ऐड करूंगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो इंडिया के, जितना ज़रूरी उसके कॉन्सेप्ट सीखना है उतना ही ज़रूरी है लास्ट मोमेंट पे उसके एग्जाम्स को देना, मॉक टेस्ट को। और मॉक टेस्ट के अंदर टेस्टबुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे डिफेंस हो, हर एग्जाम के हज़ारों मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज के अंदर। अब ये सत्रह हज़ार मॉक टेस्ट का पूरा पैकेज जो है आपको मिलता है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के लिए और थ्री नाइन्टी नाइन में टू ईयर्स के लिए। और ध्यान रखें जब आप बाय करें ना तो Y E T ten coupon code लगा लेना, टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। बाइंग लिंक को मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में पिंड है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। देखो समरी बहुत आसान है। टेनिस की दुनिया के तीन खिलाड़ियों के नाम आपने सुने होंगे अगर टेनिस नहीं भी देखते हैं। पहला है फेडरर, दूसरा है नडाल, तीसरा है जोकोविक। हंसी की बात यह है कि तीनों महान खिलाड़ी एक ही एरा में पैदा हो गए। जनरली एक युग में तीन तीन महान खिलाड़ी पैदा नहीं होते हैं। आप देखोगे पहले डॉन ब्रैडमैन आए, उसके 20-50 साल बाद तेंदुलकर आए, उसके 20 साल बाद विराट कोहली आए, है ना। तो अलग अलग प्लेयर्स हैं, अलग अलग एरा के हैं और महान प्लेयर्स हैं, लेकिन टेनिस में तीन खिलाड़ी एक ही एरा में पैदा हो गए। अब इन तीनों ने एक रिकॉर्ड को बराबर कर दिया है, वो रिकॉर्ड है 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स का, टूर्नामेंट विक्ट्रीज का। ग्रैंड स्लैम होते हैं टेनिस के महान जो है बड़े बड़े टूर्नामेंट्स, फ्रेंच ओपन है, विंबलडन है, तो तीनों ने 20-20 जीत लिए हैं अपने करियर में। जोकोविक ने हाल ही में इनकी बराबरी की है क्योंकि ये इनसे पीछे था और इनसे थोड़ा सा यंग भी है। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है टॉप पे आज के डेट में आप तीन जो है खिलाड़ियों को देख रहे हो, लेकिन जोकोविक अभी जवान है, ये 20 को भी पार करेगा और हिस्ट्री को बनाएगा जो नडाल और फेडरर नहीं कर पाए। आज का पूरा आर्टिकल जोकोविच।
जोकोविक की इस विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रहा है, इसके करियर के लिए शुभकामनाएं दे रहा है और इसकी प्रशंसा कर रहा है। आज की टोन होगी एडमायरिंग, प्रेजिंग और इसके लिए एक एडवांस वर्ड है इलॉजिकल। इलॉजिकल, इलॉजिस्ट भी बोल सकते हैं और इलॉजिकल भी बोल सकते हैं। ऐसी टोन्स बताती हैं कैसे किसी इंसान की प्रशंसा की जाती है, मतलब प्रशंसा वाली टोन्स को हम एडवांस फॉर्म में बोलते हैं इलॉजिकल। चलिए शुरू कर लेते हैं आर्टिकल को। आज का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसी समरी के ऊपर बेस्ड है, तीन सेंटेंस में आंसर करें। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन ये है, स्पोर्ट्स जो है वक्त के साथ बदलते रहते हैं, इवॉल्व होते हैं। क्या ये जस्टिफाइबल होगा कि ऐसे महान खिलाड़ियों को हम कंपेयर करें जो डिफरेंट एरास के हैं? क्या डॉन ब्रैडमैन को सचिन तेंदुलकर और सचिन तेंदुलकर को जो है विराट कोहली से कंपेयर करना सही होगा या गलत होगा? आप इस वाले क्वेश्चन को ना इस पूरे आर्टिकल में देखोगे, इस पे उसने कई सारे थॉट्स को भी रखा है, तो आर्टिकल को ध्यान से पढ़ना, इस पे आपको कई सारे आर्ग्यूमेंट मिलेंगे, है ना। तीन सेंटेंस में आंसर करना, मेरा आंसर आपको मिल जाएगा फर्स्ट कमेंट में, मैं भी आपके साथ लिखता हूँ, आप भी लिखने की कोशिश करो। चलिए, कह रहा है using Roger Federer and Rafael Nadal as measuring sticks to assess one's tennis credentials is a harsh and ultimately a futile exercise. कह रहे यूज करने का जो काम है, इस्तेमाल करने का जो काम है फेडरर और नडाल को। अच्छा कैसे भाई? मेजरिंग स्टिक के तौर पे। मेजरिंग स्टिक क्या होती है? आपके पास इंची टेप होती है ना, वो मेजर करती है, या फुट्टा होता है ना रूलर, उसको बोलते हैं मेजरिंग स्टिक। कह रहा है रोजर फेडरर और नडाल को अगर आप कसौटी बना लोगे, फुट्टा बना लोगे, इंची टेप बना लोगे, और क्यों करने के लिए भाई? असेस करने के लिए, जायजा लेने के लिए किसी भी इंसान के टेनिस क्रेडेंशियल्स का, टेनिस में उसने कितने बड़े काम किए हैं, है ना, कितना बड़ा वो जो महान खिलाड़ी है टेनिस में। कह रहे ये जो काम है ना, इस तरह के काम को करने का, कह रहे ये बड़ा हार्श है, बड़ा ही कठिन है, बड़ा ही जो है कड़ा काम है। और कह रहे आखिरकार अल्टीमेटली ये एक फ्यूटल एक्सरसाइज है, ये एक ऐसी एक्सरसाइज है जिसका कोई अर्थ नहीं है, एकदम पॉइंटलेस है, एकदम यूजलेस है। समझ गए ना? तो टेनिस में आप कोई भी कसौटी उठा लो, फेडरर और नडाल के स्कोर से जो है ना, उनके जो रिकॉर्ड से किसी को कंपेयर मत करना। ये इतने बड़े रिकॉर्ड बना करके बैठे हैं कि इसके सामने आप कोई भी रिकॉर्ड को कंपेयर करो वो छोटा ही पड़ता है। समझ गए? यूजिंग एक जीरंड है, सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब है इज. जीरंड हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है, याद रखें वर्ब के आईएनजी फॉर्म जब भी सब्जेक्ट बनेगी वर्ब हमेशा सिंगुलर को रखेगी। मेजर स्टिक मैंने आपको बता दिया, ऐसी स्टिक जो मेजर करे, अपने रूलर होता है फुट्टा, उसको मेजरिंग स्टिक बोलते हैं। इसके लिए हमारे पास बहुत सारे वर्ड्स हैं, बैरोमीटर बोल दो, बेंचमार्क बोल दो, यार्ड स्टिक बोल दो, क्राइटेरियन बोल दो। अगर आपके पास स्टिक्स हैं, बहुत सारी स्टिक्स हैं, तो क्राइटेरियन का प्लूरल होता है क्राइटेरिया, याद रखना criterion singular, criteria plural. Assess का मतलब होता है जायजा लेना, इवेल्युएट करना, एस्टिमेट करना। हार्श होता है बहुत ही कड़ा। फ्यूटल हर वो चीज़ है जो कि फ्रूटलेस हो, पॉइंटलेस हो, यूजलेस हो, वेन हो, जिसमें कोई अर्थ ना हो, कोई मतलब ना हो, मीनिंगलेस हो, है ना। अच्छा ऐसा क्यों है, अब आगे देखेंगे, कहानी की तरह पढ़ो इसको।
कह रहा that Djokovic, Novak Djokovic comes through this most searing of examination with flying colours is a testament to his genius. कह रहा है ये एक्सरसाइज फ्यूटल होगी, कह रहा है लेकिन ये बात की दैट, ये बात की, अच्छा कौन सी बात, कि जोकोविक कम थ्रू होता है, जोकोविक निकल करके आता है, कम थ्रू होना मतलब किसी चीज़ में से निकल करके आना, और किस में से आना, इस मोस्ट सीरिंग ऑफ एग्जामिनेशन में। सीरिंग एग्जामिनेशन को हिंदी बोलते हैं अग्नि परीक्षा, इस वर्ड को भी तोड़ेंगे। कह रहे ये बात की जोकोविक निकल करके आता है इस अग्नि परीक्षा में से, इस बहुत ही डिफिकल्ट एग्जामिनेशन में से, जो और कैसे निकल करके आता है, विद फ्लाइंग कलर्स सक्सेसफुली। जब भी आप विद फ्लाइंग कलर्स निकलेंगे तो आप समझें आपने सक्सेस को पाया है। तो जोकोविक को सफलता मिलती है। कह रहा है ये जो बात है ना, इज दैट की वो है इज, ये है एक टेस्टामेंट, एक, अ, प्रूफ उसकी जीनियस का, उसकी महानता का। तो कह रहे हैं भले ही फ्रूटलेस एक्सरसाइज हो, लेकिन जोकोविक जो है इसको आप ना केवल कंपेयर करते हो बल्कि दोनों से बेहतर भी बताते हो। अपने आप में यही चीज़ जोकोविक को महान बनाती है। समझ गए? दैट की वो है इज, जोकोविक की वो है कम थ्रू, कम थ्रू मतलब निकल करके आना, सीरिंग मतलब जलता हुआ, हॉट फायरी जो आग लगा हो। सीरिंग एग्जामिनेशन को हिंदी बोलते हैं अग्नि परीक्षा। जोकोविक ने फेडरर और नडाल के रिकॉर्ड को कंपेयर कर दिया है, इस अग्नि परीक्षा से जीत करके बाहर निकला है। When you, when you come with flying colours, इसका मतलब होता है आप बहुत सक्सेसफुली किसी काम को कर रहे हो, आपने सफलता को हासिल किया है। एक फ्रेज होता है come with flying colours. Testament का मतलब होता है प्रूफ, इसको आप टेस्टिमनी भी बोलते हो। टेस्टामेंट और टेस्टिमनी जिस भी चीज़ की देंगे टू प्रेपोजिशन उनके साथ में फिक्स है, है ना। दोनों के बाद में प्रेपोजिशन आएगी तो सिर्फ टू आएगी और कोई ना लगाए। चलिए आगे बढ़े। कह रहा on Sunday the Serb laid down the most definitive marker yet of his dazzling brilliance by putting level with the celebrated duo on 20 Grand Slam singles titles. अब ये बता रहा है जोकोविक को कैसे कंपेयर किया जा सकता है इन दोनों से। कह रहा है रविवार को क्या हुआ ऑन संडे, ये जो सर्ब है ना, सर्ब का मतलब क्या है, सर्बिया का नेशनल। जैसे अमेरिकन मतलब अमेरिका का, इंडियन मतलब इंडिया का, सर्ब मतलब सर्बिया का। कह रहे संडे को ये सर्बिया का जो नेशनल है, सर्बिया का जो सिटीजन है, इसने लेट डाउन कर दिया, इसने इस्टेब्लिश कर दिया एक बहुत ही डेफिनेटिव मार्कर को, एक बहुत ही पक्के निशान को। डेफिनेटिव मतलब पक्का, मार्कर मतलब निशान, और येट मतलब अभी तक का। अच्छा किस चीज़ का निशान है, ऑफ लगा के बता रहा है, ये निशान है उसकी डेजलिंग ब्रिलियंस का, उसकी चमचमाती शौकत का, शान और शौकत का, है ना, एक्सीलेंस का। अच्छा कैसे किया इसने काम ये, पुट लेवल विद करके, बराबरी करके इस बहुत ही सेलिब्रेटेड ड्यूओ से, इस बहुत ही ज़्यादा पूरी दुनिया में फेम पाए हुए, अ, जो है ड्यूओ से, ड्यूओ मतलब दो लोगों की जोड़ी, नडाल और फेडरर की बात कर रहा है। और कैसे किया इसने, 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स के साथ। एक बार रिपीट कर रहा हूँ, सेंटेंस बड़ा आसान है। रविवार को इस सर्ब ने इस्टेब्लिश कर दिया अभी तक के सबसे पक्के निशान को, येट अभी तक के, जो है उसकी ब्रिलियंस का, और ऐसी ब्रिलियंस जो डैजलिंग है, बड़ी चमचमाती है। और ये काम किया इसने पुट लेवल विद करके, बराबरी करके इस बहुत ही महान ड्यूओ की जो है 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स की, इस बराबरी को बराबर करके, समझ गए ना। तो जोकोविक को भी 20 ग्रैंड स्लैम मिल गए हैं।
सब की वर्ब है लेट डाउन। पहले वर्ड्स देख लो, फिर मैं आपको फ्रेजल वर्ब करवाता हूँ ले से बनने वाली सारी। डैजलिंग मतलब चमचमाती हुई, ब्राइट, ग्लिटरिंग, रेडिएंट, है ना, दूर से ही आपको जो चौंध मारे डैजलिंग कहलाता है। ब्रिलियंस आप जानते ही हैं, एक्सीलेंस हो, टैलेंट हो कहलाता है आपका ब्रिलियंस। अगर आप पुट लेवल विद कर रहे हैं किसी के साथ, उसी लेवल पे आप आ रहे हैं, उसके साथ बराबरी कर रहे हैं, इसको आप वर्ड को बोलते हैं एमुलेट करना, है ना, किसी की बराबरी करना, पुट लेवल विद करना। ड्यूओ होता है दो लोगों की जोड़ी, नडाल और फेडरर की बात यहाँ पे हो रही है। ले डाउन का मतलब होता है स्टैब्लिश करना। ले से बनने वाली चार फ्रेजल वर्ब मैं आपको बार बार करवाता हूँ, हर लड़के और लड़की को याद होनी चाहिए जो जो मेरे साथ एडिटोरियल्स को देख रहा है। यहीं पे वीडियो को पॉज करो, अपने आप को चैलेंज करो। ले आउट, ले असाइड और ले ओवर। ले आउट, ले असाइड और ले ओवर, इनके क्या मीनिंग है मैं लिख देता हूँ, याद आ जाएगा आपको, है ना। ले आउट का मतलब होता है खर्चा करना, ले असाइड का मतलब होता है सेव करना, किसी चीज़ को साइड में रख देना, कल खर्च करेंगे, ले असाइड कर रहे हैं, सेव कर रहे हैं। ले ओवर का मतलब होता है हॉल्ट करना ब्रीफली, जैसे कोई प्लेन है, आप मुंबई जा रहे हो दिल्ली से, वो रास्ते में अहमदाबाद रुक गया, तो अहमदाबाद में उसका दो घंटे का ले ओवर है, दो घंटे के लिए हॉल्ट करेगा वो प्लेन, जाएगा तो मुंबई, है ना। तो ये तीन फ्रेजल वर्ब्स हैं, इनकी और भी मीनिंग है, मैं आपको वो वाले मीनिंग करवा रहा हूँ जो सबसे कम नोन होते हैं, जो बार बार पूछे जाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लेना भाई इसका। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा a tense four set victory over Italy's Matteo Berrettini also, भाई नाम गलत बोल दूं तो माफ कर देना, है ना, टेनिस नहीं देखता हूं मैं। कह रहा a tense four set victory over Italy's Matteo Berrettini also gave Djokovic his third straight title at the All English Club, six overall, and helped complete the French Open Wimbledon double, one of the sport's toughest achievements. कह रहा एक टेंस चार सेट की जो विक्ट्री है, एक बहुत ही टेंस भरी है ना, टेंस समझते हो ना आप, जिसमें बहुत सारी टेंशन हो। कह रहे एक बहुत ही कड़ी चार सेट की जो विक्ट्री है, और किसके ऊपर, इटली के इस आदमी के ऊपर। कह रहे इसने भी दे दिया जोकोविक को उसका तीसरा सीधा सीधा स्ट्रेट टाइटल इस ऑल इंग्लिश क्लब नाम के टूर्नामेंट में, और ओवरऑल इसका छठवां है, है ना। वैसे तो तीसरा है स्ट्रेट, मतलब तीन सालों में लगातार, और वैसे इसने छः जीते हैं रुक रुक के। कह रहा और इसने हेल्प भी किया, इस विक्ट्री ने इसको मदद भी की कि ये कंप्लीट करे फ्रेंच ओपन विंबलडन के डबल को। कह रहे ये एक ऐसा अकॉम्प्लिशमेंट है फ्रेंच ओपन और विंबलडन दोनों को जीतना, जो कि दुनिया one of the sports toughest achievement है इस स्पोर्ट की खेल की आज तक की सबसे खड़ी जो है कड़ी अचीवमेंट्स में से एक है। क्या विंबलडन और फ्रेंच ओपन दोनों को एक साथ जीतो, समझ गए ना। सेंटेंस सिंपल सा है, विक्ट्री ने इसको दिया इस टाइटल को, और विक्ट्री ने इसको हेल्प किया इस अचीवमेंट को पूरा करने के लिए। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज, विक्ट्री की दो वर्ब्स हैं, गेव और हेल्प्ड। हेल्प के बाद में चाहे आप बेयर इन्फिनेटिव लिखो चाहे टू इन्फिनेटिव लिखो, हेल्प्ड टू कंप्लीट वो भी ठीक होता, और हेल्प्ड बिना टू के कंप्लीट ये भी ठीक है, है ना। हेल्प एक वर्ब ही ऐसी है, दोनों ही चीज़ें अपने बाद में लेती है। अब आ जाओ इसमें दो कॉन्सेप्ट देखेंगे फटाफट ग्रामर के, सबको आने चाहिए, बहुत बार कर चुके हैं, रिवीजन की तरह करवा रहा हूँ, है ना। जो लोग बहुत दिनों से देख रहे हैं चारों क्वेश्चन को फटाफट सही करने की कोशिश करें।
आराम से वीडियो को पॉज कर लेना और करने की कोशिश करना, कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूँ। जब जब नाउन्स को, जब जब नाउन्स को एडजेक्टिव बनाया जाता है तो उनको हम क्या करते हैं, उनको हाइफनेटेड एडजेक्टिव बनाते हैं। क्या बनाते हैं भाई? हाइफनेटेड एडजेक्टिव। अब ये क्या होता है, एक तो इसमें प्लूरल नहीं होता और दूसरे, दूसरा इसमें बीच में हाइफन लगाया जाता है, इसीलिए इसको हाइफनेटेड एडजेक्टिव बोलते हैं। प्रैक्टिकली करके बता देता हूँ कैसे होगा ये। We went for a five days holiday and we went on a holiday for five day. पहले केस में हम पाँच दिनों के लिए हॉलीडे पे गए हैं, दूसरे केस में भी हम पाँच दिनों के लिए हॉलीडे पे गए हैं, मीनिंग एक ही है। लेकिन पहले केस में क्या हुआ है, फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है हॉलीडे और दूसरे केस में फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है फाइव डे। यहाँ पे अ फाइव डेज, यहाँ पे अ आया है हॉलीडे के लिए और फाइव डेज जो है ना इस हॉलीडे के बारे में बता रहा है। पाँच दिन का हॉलीडे था, दस दिन का हॉलीडे था, मनाली का हॉलीडे था या अमेरिका का हॉलीडे था। तो ये जो है ना, ये जो फाइव डेज नाम का फ्रेज देख रहे हो है तो नाउन फ्रेज, लेकिन एडजेक्टिव का काम कर रहा है इस हॉलीडे नाम के जो है प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट के लिए। अब जैसे ही आपने देखा नाउन एडजेक्टिव बन गया तो आप क्या करोगे, इस एडजेक्टिव के बीच में लगा दोगे एक डैश, समझ गए ना, हाइफनेटेड एडजेक्टिव इसको बनाना पड़ेगा। और दूसरा काम क्या करोगे, लास्ट का एस जो है आप निकाल दोगे, समझ गए। यही छोटा सा कॉन्सेप्ट है। नाउन जब जब एडजेक्टिव का काम करे उनके लास्ट का एस निकाला जाए और बीच में हाइफन को लगाया जाए। वैसे ही इसको देख लो, we went on a holiday for five day, हम पाँच दिनों के लिए एक हॉलीडे पे गए। यहाँ पे फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है फाइव डे। ध्यान से देखो, डे जो है ना ऑब्जेक्ट बन जाएगा इस फॉर प्रेपोजिशन का। यहाँ पे फाइव डे कोई नाउन नहीं है, अगर ये नाउन नहीं है तो पहले तो बीच का हाइफन निकालो और फिर इसके पीछे एस लगाओ। अब आपके दिमाग में सवाल आता है, जो लोग जो ना English को लॉजिक से नहीं समझते हैं वो बोलते हैं सर यहाँ पे तो फाइव डे लिखा था, बीच में हाइफन लगाया था, यहाँ पे नहीं लगाया, ऐसा क्यों हो गया? ऐसा इसलिए हो गया क्योंकि तुम रूल्स को लॉजिक से नहीं समझ रहे हो। आज लॉजिक बता रहा हूँ, इस लॉजिक से हमेशा चलना है। अब इस पर भी अप्लाई करेंगे। I found a twenty rupees note on the road, मैंने पाया एक बीस रुपए के नोट को रोड पे। फाउंड वर्ब का ऑब्जेक्ट है नोट, क्या पाया मैंने? नोट को। अब नोट कितने का था? ये ट्वेंटी रुपीज़ एक एडजेक्टिव इस नोट के बारे में बता रहा है। नोट सौ रुपये का भी हो सकता था और नोट एक रुपये का भी हो सकता था। ये ट्वेंटी रुपीज़ अगर एडजेक्टिव है तो बीच में क्या करोगे, हाइफन लगा दो, हाइफन लगा दो और बाहर का एस निकाल दो। I found a twenty rupee note on the road, समझ गए ना, हाइफनेटेड एडजेक्टिव ऐसे बनाए जाते हैं। लेकिन इसको देखो, I have twenty rupee in my pocket right now, मेरी बीस में, मेरी पॉकेट में अभी बीस रुपये हैं। अब देखो यहाँ पे हैव वर्ब का ऑब्जेक्ट है ट्वेंटी रुपी, नोट इसके आगे नहीं लगा हुआ, ये खुद ही एक नाउन है, ये एडजेक्टिव नहीं है। बीच का हाइफन निकालो और रुपी के आगे एस लगाओ, क्योंकि बीस रुपए हैं, एस लगाओगे तभी प्लूरल बना पाओगे। बस यही कॉन्सेप्ट है मेरे भाई, सिंपल सा। कब आपको नाउन को एडजेक्टिव बनाना है और कब नाउन को चैन से जीने देना है, बिना एडजेक्टिव बनाए, बिना पीछे से एस को निकाले।
बढ़े आगे। अब ये विक्ट्री के लिए आया फोर सेट, तो ये हमने यहाँ पे एस को निकाल दिया है, बीच में हाइफन लगा दिया है, हाइफनेटेड एडजेक्टिव इसको बना दिया है। दूसरा ये वन वाला कॉन्सेप्ट है, इस पे इतने सवाल आते हैं मेरे पास कि सर ये फॉर्मूला हमने देखा था उस किताब में लेकिन यहाँ पे नहीं लगा। फॉर्मूले के चक्कर में मत रहना, मैं बताता हूँ कैसे। वन ऑफ माय फ्रेंड या फ्रेंड्स हैज़ या have invited me to dinner this weekend. मेरे फ्रेंड्स में से एक फ्रेंड ने मुझे इस वीकेंड पे इनवाइट किया है, इस डिनर पे बुलाया है वीकेंड पे, है ना, सैटरडे संडे पे डिनर के लिए बुलाया है। मुझे बताओ, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, उन्हीं में से एक फ्रेंड ने मुझे इनवाइट किया है। अगर मेरा फ्रेंड ही एक होता तो मुझे वन ऑफ माय फ्रेंड लिखना ही ना पड़ता, मैं बोल देता मेरा एक ही दोस्त था उसने मुझे बुलाया है। वन ऑफ का मतलब क्या है, बहुत सारे फ्रेंड्स में से एक फ्रेंड ने मुझे बुलाया है। तो इसका मतलब क्या है, वन ऑफ के बाद में नाउन हमेशा प्लूरल आएगा। तो मैं यहाँ लिखूंगा one of my friends, friend नहीं फ्रेंड्स। तो वन ऑफ के बाद में प्लूरल नाउन आना चाहिए, ऐसे बनाए फॉर्मूला। अब आप कहते हो इसके बाद में सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए, बिल्कुल बात ठीक है। वन ऑफ माई फ्रेंड्स, एक फ्रेंड ने मुझे बुलाया है। वन की वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी, इसीलिए हम इसको सिंगुलर वर्ब देंगे और यहाँ लगाएंगे has invited me to a dinner. समझ रहे हो मेरी बात को? लेकिन फॉर्मूला को याद करके पेपर में जाते हो और रट्टे मार के जाते हो ना, इसका लॉजिक नहीं पता होता तो फॉर्मूला फेल हो जाता है। अब देखो इस सेंटेंस को, वन ऑफ माई फ्रेंड या फ्रेंड्स दैट हैज या have invited me to dinner this weekend is a doctor. मेरे उन दोस्तों में से एक दोस्त ने जिसने मुझे इस वीकेंड पे डिनर के लिए बुलाया है वो डॉक्टर है। अगेन वन ऑफ माई के बाद में तो फ्रेंड्स ही आएगा क्योंकि मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, उन्हीं में से एक फ्रेंड ने मुझे बुलाया है। अब ध्यान देना, फ्रेंड्स के लिए मेरे पास यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन आया दैट। वो वाले फ्रेंड्स जिन्होंने मुझे डिनर पे बुलाया है, मुझे 10 फ्रेंड्स ने डिनर पे बुलाया है, मैं कह रहा हूँ 10 में से जिसने मुझे वीकेंड पे बुलाया ना उनमें से एक है डॉक्टर, एक इंजीनियर हो सकता है, एक हो सकता है बेरोजगार हो, एक हो सकता है एक्टर हो। समझ गए मेरी बात को? यहाँ पे दैट जो है इसका एंटीसीडेंट फ्रेंड्स है, इसकी वर्ब आएगी हैव। अब आप बोलोगे सर फॉर्मूला कहाँ गया, अभी आप बता रहे थे सिंगुलर वर्ब। अरे ये वर्ब दैट की है, ये वन की तो है ही नहीं, इसलिए फॉर्मूला को रट्टे मार के मत जाया करो, लॉजिक को रट्टे मार के जाया करो और लॉजिक समझ के जाया करो, है ना। तो यहाँ पे दैट की वर्ब हैव आएगी क्योंकि फ्रेंड्स के लिए लगाया गया है। अब देखो वन की वर्ब कहाँ है, वन की वर्ब यहाँ रखी है, सिंगुलर वर्ब इज। वर्ब तो आएगी वन की, लेकिन आगे बढ़ी है, आप दिख नहीं, देख नहीं पा रहे हो, आप हैव पे ही अटक गए, समझ गए। फॉर्मूलाज आपकी सहूलियत के लिए हैं, आपको कंफ्यूज करने के लिए नहीं है। फॉर्मूला याद करने से पहले फॉर्मूला का लॉजिक समझा करो ताकि एग्जाम में फॉर्मूला याद ना भी आए तो अभी लॉजिक से क्वेश्चन करके आओ, और फॉर्मूला याद हो तो आपको उसके पीछे का लॉजिक बताओ कब वो फॉर्मूला फेल होगा। बढ़े आगे, चलो कह रहा है हाँ, Djokovic's record equalling feat had seemed improbable as recently as the summer of 2018। कह रहे जोकोविक का जो रिकॉर्ड इक्वल करने वाला फीट है, 20 ग्रैंड स्लैम का रिकॉर्ड बराबर करने का जो कारनामा है, फीट का मतलब होता है अचीवमेंट या कारनामा। कह रहे ये दिखाई दिया था, सीम होता था इम्प्रोबेबल। अब देखो प्लॉसिबल का सिनोनिम था प्रोबेबल, इम्प्रोबेबल मतलब इम्पॉसिबल। कह रहे बिल्कुल ही इम्पॉसिबल दिखाई दिया था इतना रिसेंट में जितना कि समर ऑफ 2018। तो 2018 अभी दो ही साल पहले, तीन साल पहले ही जोकोविक को देख करके लगता नहीं था 20 ग्रैंड स्लैम वो जीत पाएगा, लेकिन उसने जीत लिए।
फीट मतलब कारनामा आपका सब्जेक्ट है, हैड सीम्ड इसकी वर्ब है, इम्प्रोबेबल मतलब इम्पॉसिबल या इम्पॉसिबल या अनजस्टिफाइड, जो हमें देखने में, अ, बिल्कुल भी संभावित ना लगे। कह रहा है as a 31 year old he entered that year's Wimbledon as the 12th seed after having spent 2 years on the fringes. कह रहा है 31 ईयर की एज में, 31 साल के आदमी के तौर पे वो एंटर किया था इस साल के, उस साल के विंबलडन में 2018 के, और कैसे 12वें सीड के तौर पे। अब ये सीड्स का कोई कनेक्शन होता होगा टेनिस में मुझे पता नहीं है, कोई ये समझ लेना है ना, नेट पे सर्च करना पड़ेगा आपको सीड क्या होते हैं। कह रहे 12वें सीड के तौर पे उसने विंबलडन में जो है 12वें खिलाड़ी के तौर पे वो विंबलडन में आया था। और कब होने के बाद ये स्पेंड कर चुकने के बाद 2 साल को फ्रिंजेस पे, हाशिए पे। फ्रिंजेस का मतलब होता है बाहर बाहर। जब आप फ्रिंजेस पे कर रहे हो ना कोई काम को, तो मतलब आप मेन स्ट्रीम में नहीं हो, आप बाहर हो। जैसे 13वां प्लेयर होता है क्रिकेट में, कभी क्रिकेट खेलता नहीं लेकिन क्रिकेटर वो है, है ना, फ्रिंजेस पे खेलता है, वो बाहर बाहर खेलता है। तो ऐसे बाहर बाहर खेलता हुआ 2018 में विंबलडन में वो घुसा था और 21 में उसने रिकॉर्ड को बराबर कर दिया है। समझ गए। ही की वो एंटर्ड हैविंग स्पेंड, यहाँ पे परफेक्ट जीरंड है, बहुत बार कर चुके हैं, आज फिर से नहीं कराऊंगा। हैविंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म कहलाती है, किसी प्रेपोजिशन के बाद में परफेक्ट जीरंड। चलिए, कह रहा Federer and Nadal gaining second winds had swept the previous six slams and were already on 20 and 17 respectively. कह रहा उस वक्त में क्या था, फेडरर और नडाल गेन करते हुए सेकंड विंड्स को। सेकंड विंड का मतलब होता है रिस्टोर्ड स्ट्रेंथ। जैसे आप अच्छा खेलो, फिर आपका थोड़ा सा बुरा दर दौर आए, फिर आप फिर से वापस आओ, वापसी करो, कम बैक करो, तो आपको सेकंड विंड मिली है, आपको एक बार फिर से एनर्जी का बर्स्ट मिला है दूसरी बार, है ना। तो कह रहा है फेडरर और नडाल कम बैक करने के बाद में, सेकंड विंड को गेन करने के बाद में 2018 में स्वीप कर चुके थे पिछले 6 ग्रैंड स्लैम्स को, और ऑलरेडी थे 20 और 17 पे। फेडरर 20 पे था और नडाल 17 पे था। ऐसा उस वक्त में माहौल था 2018 के अंदर, समझ गए। नडाल और फेडरर की वर्ब है हैड स्वेप्ट और दूसरी वर्ब है वर एंड कंजंक्शन के बाद। दो वर्ब्स ली हुई हैं सब्जेक्ट ने क्योंकि एंड कंजंक्शन बीच में लगी हुई है। गेनिंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल सेवन सेक्शन है। जब इन्होंने स्वीप किया था 6 ग्रैंड स्लैम को, तब किया था इन्होंने गेन करते हुए सेकंड विंड्स को अपनी कमबैक करते हुए। बढ़े आगे, कह रहे स्वीप करने का मतलब होता है एकदम साफ कर देना, वाइट वॉश कर देना, किसी को जीतने का मौका ही ना देना, है ना। किसी टूर्नामेंट को स्वीप करने का मतलब होता है ऑल राउंड एक दूसरे टूर्नामेंट को जो है सिंगल हैंडेडली जो है विन करना। कह रहे but जोकोविक rediscovered his mojo and has since won 8 of 12 majors, the most dominant streak of his career. कह रहा लेकिन उसके बाद से जोकोविक का वक्त शुरू हो गया। कह रहा लेकिन जोकोविक ने रीडिस्कवर किया अपने मैजिक को, अपनी मोजो को, और तब से जीत चुका है 12 में से 8 मेजर्स को। ये आज तक की सबसे डोमिनेंट स्ट्रीक है, सबसे डोमिनेंट सीरीज है उसके करियर की। तो उसके बाद में इसने मौका ही नहीं दिया किसी को। जब से 2018 में आया 12वें प्लेयर के तौर पे, तब से आज तक 12 में से 8 टूर्नामेंट इस आदमी ने अकेले जीते हैं।
समझ गए? जोकोविक की वर्ब है रीडिस्कवर्ड, दूसरी वर्ब है has since won and conjunction के बाद। मोजो का मतलब होता है आपका मैजिक, आपकी स्पेशल पावर। स्ट्रीक का मतलब होता है एक सीरीज, एक स्पेल, एक के बाद एक विक्ट्रीज आती हैं, जीतें आती हैं, तो वो आपकी स्ट्रीक है, आपकी सीरीज है। कह रहा है he has conquered Federer on grass, Nadal on clay and snuffed out rebellions from the game's next generation of Dominic Thiem, Daniil Medvedev, Stefanos Tsitsipas and Berrettini. ये सारे प्लेयर्स के नाम है, ठीक है ना। कह रहा है उसने कॉन्कर किया है फेडरर को जो ग्रास पे। सबसे पहले तो वापस आया फेडरर को ग्रास कोर्ट पे हराया, जो फेडरर का फेवरेट कोर्ट है, है ना। फिर नडाल को हराया क्ले कोर्ट पे, जिसका बादशाह है नडाल, दोनों को पहले इसने हराया। और फिर इसने स्नफ आउट किया, इसने ख़त्म कर दिया, इसने किल कर दिया रिबेलियंस को, सारे के सारे उपद्रवियों को इस गेम की नेक्स्ट जनरेशन से, जिनके नाम थे ये। तो अपने से पुराने और अपने से नए सब महान खिलाड़ियों को एक एक करके 2018 से हराता आ रहा है उनके फेवरेट मैदानों पे, समझ गए। ही की वर्ब है हैज़ कॉन्कर्ड, दूसरी वर्ब है स्नफ आउट। स्नफ आउट आप देख चुके हैं, किसी चीज़ को ख़त्म करना, किल करना, नॉक ऑफ करना, जैसे आग को बुझाया तो स्नफ आउट किया, है ना। रिबेलियन का मतलब होता है उपद्रवी, अपराइजिंग बोल दो, डिसेंट बोल दो, इंसरक्शन बोल दो, किसी भी उपद्रव को, किसी भी क्रांति को बोलते हैं रिबेलियंस। अब देखो आगे बढ़ते हैं, ये सेंटेंस इतना ही पढ़ा हमने, ये काम इसने किया कैसे? कह रहा है beating them for his last four slam trophies. कह रहा है अपनी चार ट्रॉफीज में लास्ट वाली इन लोगों को ही बीट करके इसने जीती है। तो ऐसे ये जीता है, है ना, एकदम स्ट्रीक पे है, एकदम पूरे जो है टॉप पे है अपने गेम पे। बीटिंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन है। जब ये इन लोगों को हरा रहा था, इन बच्चों को मार रहा था, स्नफ आउट कर रहा था, तभी ये उनको बीट कर रहा था अपनी लास्ट ट्रॉफीज के अंदर। आगे बढ़ेंगे, स्ट्रक्चर समझ में आ रही है ना, हर चीज़ हंड्रेड परसेंट क्लियर होनी चाहिए तभी आगे बढ़ा करो। कह रहा so much so that he now feels the most complete he has ever been as a player. कह रहा सो मच सो, अब देखो ये बहुत सारी एडवर्ब्स हमारे पास, चारों मैंने एक साथ आपके सा, आपके सामने लिख दी है। कह रहा है इतना कि, सो मच सो का मतलब होता है इतना कि, कह रहा है इतना कि कि अब वो फील करता है कि वो मोस्ट कंप्लीट है एज अ प्लेयर आज तक जितना वो रहा है। वो बोलता है कि मैं आज तक जैसा भी प्लेयर रहा हूँ, आज की डेट में सबसे कंप्लीट प्लेयर हूँ, आज की डेट में मुझे अपने आप पे सबसे ज़्यादा आत्मविश्वास है इकतीस साल की उम्र में। समझ गए। सो मच सो एडवर्ब है, ही की वर्ब है फील्स, ही की वर्ब है हैज़ एवर बिन। अब ध्यान से समझना, so much so, so much as, more so और ऑल द मोर। देखो ऑल द मोर मतलब even more, so much as मतलब इवन, इवन की जगह आप सो मच एज भी लिख सकते हो। सो मच सो का मतलब होता है इतना की, ये मूवी बहुत खूबसूरत है, बहुत ही अच्छी है, इतनी की कि इसने सारे रिकॉर्ड्स को ब्रेक कर दिया है। ये खिलाड़ी बहुत ही बड़ा खिलाड़ी है, इतना कि कि इसने आज तक के सारे जो है खिलाड़ियों को, अपने से महान खिलाड़ियों को इसने एक एक करके हरा दिया है, है ना। तो सो मच सो का मतलब होता है इतना की, मोर सो का मतलब होता है टू अ ग्रेटर एक्सटेंट। किसी अलग से वीडियो में करके ना इन चारों को मैं अलग अलग सेंटेंस बना के दिखाऊंगा। आज खाली so much so, so much as को याद करने की कोशिश करें, इतना की और इवन। बड़े आगे स्क्रीनशॉट ले लो इनका, बार बार ये मिलेंगे आपको, यही मीनिंग इनका निकलेगा जहां भी इनको आप देखोगे।
कह रहा the accomplishments have inevitably reignited the debate on who the greatest men's players of all time is. कह रहा है ये जो अकॉम्प्लिशमेंट्स हैं, ये जो कारनामे हैं, उपलब्धियां हैं, इन्होंने रीइग्नाइट कर दिया है, फिर से भड़का दिया है। इनएविटेबली, इनएविटेबली का मतलब है जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता, तो इन्होंने इनअवॉइडेबली या इनएविटेबली रीइग्नाइट कर दिया है इस डिबेट को। और कौन सी डिबेट? कह रहा है कौन जो है ग्रेटेस्ट मेंस प्लेयर है ऑल टाइम का इज, कौन आज तक का सबसे महान खिलाड़ी है। समझ गए ना? तो आजकल सब लोग कंफ्यूज्ड हैं, फेडरर को महान बोलें कि पीट सम्प्रास पुराने वाले थे उनको बोलें कि जोकोविक को बोलें कि नडाल को बोलें, रोज नया रिकॉर्ड जो है कोई ना कोई खिलाड़ी बना देता है। अकॉम्प्लिशमेंट की वर्ब है हैव रीइग्नाइटेड, इग्नाइट का मतलब होता है जलाना, भड़काना, तो इसको रीस्टार्ट बोल दो, री किंडल बोल दो, किसी भी चीज़ को फिर से भड़काने को बोलते हैं रीइग्नाइट करना। इनएविटेबल हर वो चीज़ है जिससे बचा ना जा सके, ऐसी डिबेट तो इग्नाइट होनी थी, ये काम इनएविटेबली होना ही था। हु की वर्ब है इस। बढ़े आगे, कह रहा while comparisons between eras are often limited and come with caveats, think the great Pancho Gonzales being denied chances to compete in majors in 1950s because he had turned professional, Djokovic about is without doubt the best of his generation. अब जो मैंने आपसे सवाल पूछा था ना, अ, दो एराज के दो युगों के खिलाड़ियों को कंपेयर कर सकते हैं या नहीं कर सकते, उसी का जवाब यहाँ मिलेगा। कह रहे जहाँ या जबकि कंपैरिजन जो है बिटवीन एराज, दो युगों के बीच में, अक्सर वो लिमिटेड होते हैं, अक्सर वो बहुत उन पर लिमिट्स लगी होती है, और यही कंपैरिजन जो है आते हैं कैवियाट्स की तरह। किसके साथ में आते हैं? बहुत सारी वार्निंग्स के साथ में, बहुत सारे स्पेशल कंडीशंस के साथ में। अब देखो ये बीच वाला मैं अलग से बाद में पढ़ाऊंगा, ये जो हाइफन से हाइफन का है, इसको अलग कर दो, बाकी आगे का पढ़ लो। कह रहे वहीं पे जोकोविक जो है ना वो बिना डाउट के बेस्ट है अपनी जनरेशन का, अपनी जनरेशन में जोकोविक से बड़ा कोई खिलाड़ी आप नहीं देखोगे, समझ गए ना। तो कह रहे जहाँ पे कंपैरिजन आप अलग-अलग युगों के बीच में करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि बहुत सारी कंडीशंस होती हैं। वो आदमी किस युग में खेलता था, कैसा उसके पास इक्विपमेंट था, कैसी ट्रेनिंग थी, आज वाला कैसा है। कह रहे लेकिन जोकोविक जो है ना, अब इसमें इस चीज़ का डाउट नहीं है कि अपनी जनरेशन का सबसे महान खिलाड़ी बन चुका है, पुरानी जनरेशन वालों से कंपेयर चाहे ना करो। अब बीच वाले का पढ़ो, कह रहा है थिंक, सोचो इस ग्रेट पांचो गोंजालेस को जो डिनाई किया गया था चांस को, मौके को कंपीट करने का मेजर्स में पूरे 1950 के दशक में, क्योंकि वो प्रोफेशनल टर्न हो गया था, क्योंकि वो टेनिस को प्रोफेशनली खेलने लग गया था, एमेच्योर लेवल पे खेलना बंद कर गया था, समझे ना। तो इस खिलाड़ी के साथ कोई कंट्रोवर्सी हुई होगी, बहुत बड़ा खिलाड़ी था, इसको खेलने ही नहीं दिया। अब जब इसको खेलने नहीं दिया तुमने तो इसका रिकॉर्ड बना ही नहीं, अब इसका रिकॉर्ड बना ही नहीं तो इसको आप कंपेयर कर ही नहीं सकते हो आज की डेट में जोकोविक के साथ। तो ऐसे बहुत सारे कैवियाट्स अलग-अलग युगों के खिलाड़ियों के बीच में कंपैरिजन में आपको लगाने पड़ते हैं, समझ गए। अब ध्यान से देखेंगे सेंटेंस में देखने वाली चीज़, कंपैरिजन्स की वर्ब है आर, दूसरी वर्ब है कम, दोनों प्लूरल वर्ब्स है, प्लूरल नाउन है सब्जेक्ट के तौर पे, एंड कंजंक्शन से जुड़ी हुई हैं। एरा का मतलब होता है युग, कैवियाट मैंने आपको बता दिया, वो आदमी कारें बेचता था और बोल देता था कि साथ में भाई कार को ख़राब हो तो मेरे पास वापस मत लाना, स्पेशल कंडीशन या वार्निंग को बोलते हैं कैवियाट।
ही की वर्ब है हैड टर्न प्रोफेशनल, जोकोविक की वर्ब है इज। बढ़े आगे, कह रहा this will be his record 329th as world number 1 and he is the only man to have won all four slams, all 9 ATP Masters thousands and the year ending ATP finals twice. अब बता रहा है उसकी इस वीक में उसने क्या किया। कह रहा है ये जो वीक है ना ये होगा उसका तीन सौ उनतीसवां वीक, और कैसा वर्ल्ड नंबर 1 के हिसाब से तीन सौ उनतीसवां वीक है उसका वर्ल्ड नंबर 1 का। देख लो साल में कितने हफ्ते होते हैं, कितने सालों से ये वर्ल्ड नंबर 1 बना हुआ है। और कह रहा है वो अकेला ऐसा आदमी है, ओनली मैन है जिसने जीता है सारे के सारे चारों ग्रैंड स्लैम्स को, सारे के सारे एटीपी मास्टर 1000 को और सारे के सारे ईयर पे एंड होने वाले फाइनल्स को दो बार। मतलब इसका ये रिकॉर्ड है, सारे तो सारे जीते ही हैं, अकेला ऐसा आदमी है जिसने एक बार नहीं बल्कि दो बार सबका सब जीता है। सिंपल सेंटेंस है, वीक की वर्ब है will be, ही की वर्ब है इज। कह रहा है no other statistic better represents his relentless pursuit of excellence across surfaces, continents and season. कह रहा कोई भी दूसरा स्टैटिस्टिक नहीं है, कोई भी दूसरा आंकड़ा नहीं है। स्टैटिस्टिक का मतलब होता है फिगर या आंकड़ा। कह रहा है वो अच्छे से रिप्रेजेंट नहीं करता है उसके रेलेंटलेस परस्यूट को, उसके बिना थके हुए परस्यूट को। रेलेंटलेस मतलब जो रेलेंट ना करे, जो थके ना, जो रुके ना, इस पीछे को, इस चेज को जो है महानता का, एक्सीलेंस का, हर सरफेस पे, हर कॉन्टिनेंट पे और हर सीजन में, हर जगह खेला है, हर तरह के कोर्ट में खेला है, हर तरह के महाद्वीप में खेला है, हर कंडीशन में खेला है और अपना ऐसा एक मुकाम इसने हासिल किया है। इसका स्टैटिस्टिक बताता है, समझ गए। स्टैटिस्टिक की वर्ब है रिप्रेजेंट्स, रेलेंटलेस मतलब जो रेलेंट ना करे, जो थमने का नाम ना ले। कह रहा है at the US Open starting next month he has a shot at sporting immortality as he can become the first man since Rod Laver in 1969 to win all four majors in a single year. कह रहा है जैसे ही you at the US Open, जो यूएस ओपन है स्टार्ट हो जाए नेक्स्ट मंथ, जो भी शुरू होने वाला है, कह रहा है उसके पास एक शॉट है, उसके पास एक मौका है स्पोर्टिंग इमोर्टैलिटी का। इमोर्टैलिटी मतलब होती है अमरता, है ना, अब मरो ही ना। स्पोर्टिंग मतलब खेल में जुड़ी हुई, खेल से जुड़ी हुई। तो कह रहा है अब यूएस ओपन जब शुरू होगा ना अगले महीने, तो उसके पास पूरा मौका है अमर होने का टेनिस के खेल में। कह रहा है जैसे ही वो बन जाता है या जैसे ही वो बन सकता है पहला आदमी रोड लेवर के बाद में उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर विन करने वाला सारे के सारे चारों मेजर्स को एक ही साल में, इन अ सिंगल ईयर। अगर ये काम कर देगा तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद में पहला आदमी बन जाएगा इस काम को करने वाला, अमर हो जाएगा स्पोर्ट्स के इतिहास में, टेनिस के इतिहास में। ही की वर्ब हैज़, ही की वर्ब कैन बिकम, इमोर्टैलिटी मतलब अमरता। When you have a shot at something you have a chance at achieving something, समझ गए ना। जब आपके पास शॉट होता है किसी चीज़ पे, समझ लेना आपके पास मौका है उस काम को पूरा करने का। कह रहा है Ashleigh Barty may be a long way from such monumental successes, but like Djokovic, she has proved adept at mastering the game's natural surfaces by adding the Wimbledon ground French title she won in 2019. अब बात कर रहा है किसी एक दूसरी फीमेल टेनिस प्लेयर की जिसकी जोकोविक से कंपैरिजन हो सकती है। कह रहा है ये जो प्लेयर है ना फीमेल प्लेयर, कह रहा हो सकती है एक बहुत लॉन्ग वे फ्रॉम हो ऐसी मॉन्यूमेंटल सक्सेस से।
ये जो छोटी खिलाड़ी है, यंग खिलाड़ी है एशली बार्टी, हो सकता है अभी भी बहुत दूर हो ऐसे बड़े-बड़े कामयाबी भरे कारनामों से, जैसे कि जोकोविक ने किए हैं। कह रहे लेकिन जोकोविक की तरह ही, लाइक जोकोविक, उसने प्रूव किया है अडेप्ट, उसने प्रूव किया है अपने आप को बहुत ही स्किलफुल, और किस काम में, मास्टर करने में गेम के नेचुरल सरफेस को, और कैसे ऐड करके विंबलडन क्राउन को फ्रेंच टाइटल पे जो उसने जीता था 2019 में। तो फ्रेंच टाइटल में अलग टाइप का सरफेस होता है, विंबलडन में अलग टाइप का सरफेस होता है। तो ये लेडी वही लेडी है जिसने 2019 में दोनों को जीत करके दिखाया है, और एशली बार्टी एक ऐसी प्लेयर है जो जोकोविक की राह पे आगे बढ़ रही है। समझ गए? इस बार्टी की वर्ब है मे बी, शी की वर्ब है हैज प्रूव्ड, शी की वर्ब है won, a long way from something मतलब फार फ्रॉम समथिंग, किसी से अभी भी आप बहुत दूर हैं, किसी को अभी भी पहुंचने में आपको बहुत सारा डिस्टेंस है, है ना। मॉन्यूमेंटल मतलब बहुत बड़ा, बहुत ही मैसिव, ट्रिमेंडस हो, टावरिंग हो, एक्सीलेंट हो, है ना, ऐसी चीज़ को बोलते हैं मॉन्यूमेंटल। अडेप्ट का मतलब होता है प्रोफिशिएंट, एड्रोइड, एबल, जो अपने आप में बड़ा कुशल हो, कहलाता है अडेप्ट। अब आगे बताएगा, कह रहा the 25 year old Aussie's craft and guile was fully on display as she felled opponents at chalk and cheese as Angelique Kerber and Karolina Pliskova, all out attacker. कह रहा है ये 25 साल की जो ऑसी है, ऑस्ट्रेलियन प्लेयर है एशली बार्टी, 25 साल की है। इसने इसका craft and guile full display पे था। क्राफ्ट एंड गाइल आप देख चुके हो, आपकी आर्ट और आपकी कलाबाजी, है ना, आपका कुल मिलाकर के जो टोटल गेम है दोनों तरह का, नेगेटिव और पॉजिटिव। कह रहा है इसकी चतुराई और इसकी कला को फुल डिस्प्ले पे रखा गया था, देखा गया था। जैसे ही उसने फेल कर दिया, गिरा दिया ओपोनेंट्स को, जो इतने चौक एंड चीज़ थे, जो इतने अलग थे, जितने कि पहले तो एंजेलिना कर्बर और दूसरी ये वाली प्लेयर। ये एंजेलिना कर्बर जो है काउंटर पंचर है, डिफेंसिव खेलती है, और ये जो ऐसी प्लेयर है जो ऑल आउट अटैकर है, अटैकिंग, अटैकिंग खेलती है। कह रहा है इसने दिखा दिया अटैकर हो या डिफेंसिव प्लेयर हो, हर तरह के डिफरेंट प्लेयर को खिलाने जो है, हराने का जो है दम रखती है, फेल कर सकती है। समझ गए सेंटेंस को? क्राफ्ट एंड गाइल आप देख चुके हो, इसी की वर्ब है वॉज। क्राफ्ट एंड गाइल को एक फ्रेज की तरह यूज किया जाता है, इसीलिए इसको हमने सिंगुलर वर्ब दी है, सिंगुलर आइडिया को बताते हैं ना, इसीलिए वर ना लगा के वॉज को हमने लगाया है। शी की वर्ब है फेल। चॉक एंड चीज़ को मैंने आपको ईडियम एंड फ्रेजेस की सीरीज में करवाया था, इसकी पूरी कहानी बताई थी। चॉक एंड चीज़ का मतलब होता है जो चीज़ें आपस में बिल्कुल भी मेल ना खाएं, है ना, चॉक एंड चीज़। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट देखेंगे फटाफट से, फेल और फॉल दो वर्ब्स हैं, इनके बीच का डिफरेंस। देखिए पहली वर्ब है फॉल, दूसरी है फेल। फॉल का मतलब होता है गिर जाना, फेल का मतलब होता है गिरा देना। फॉल जब आप खुद गिरोगे तो कोई ऑब्जेक्ट नहीं होगा, फेल वर्ब का हमेशा एक ऑब्जेक्ट होगा जिसको आप गिरा रहे हो। इनकी वर्ब की सेकंड और थर्ड फॉर्म चलती है फॉल फेल फॉलन और फेल फेल्ड फेल्ट। इसकी सेकंड और इसकी फर्स्ट वर्ब एक जैसी है, इसलिए कंफ्यूजन भी होती है। अब ध्यान से देखो, The brave girl fell या felled her attacker with a single blow. बहादुर लड़की ने गिरा दिया अपने अटैकर को एक सिंगल ही ब्लो में, एक सिंगल मुक्के में। सबसे पहली चीज़ आपको वर्ब का ऑब्जेक्ट मिल गया, गिराया गया अटैकर को। ऑब्जेक्ट मिलते ही समझ जाना है ये फेल वाली वर्ब आएगी। अब देखो सेकंड फॉर्म लगानी है, हमने सेकंड फॉर्म ये वाली नहीं बल्कि ये लगानी चाहिए। फेल को निकाल दो, यहाँ लिख दो फेल्ट, समझ गए ना। गिराया ना तो गिराने के लिए फेल्ड होगी। फेल का मतलब है खुद गिर गई, खुद नहीं गिरी, उसने अटैकर को गिराया। The price of oil has fallen या fallen to ten dollar, ten ten dollar per barrel. Price जो है ऑयल का गिर चुका है दस डॉलर पर बैरल पे। अब देखो प्राइस खुद गिरा है, जिस चीज़ को गिराया गया उसको ऑब्जेक्ट भी नहीं है, मतलब पहली वाली वर्ब आएगी, हैज़ लगा हुआ है तो वो अब थर्ड फॉर्म आएगी। तो थर्ड फॉर्म क्या होती है, फॉलन, ना कि फेल्ट। समझ गए? दोनों अलग अलग वर्ब्स हैं, इनको अपने अलग अलग मीनिंग और ग्रामर के हिसाब से चलाएं। ऑब्जेक्ट देख लिया करें, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कौन सी वर्ब यूज़ करनी है और कौन सी नहीं करनी। अ, इसने भी गिराया है अपने ओपोनेंट्स को, इसलिए हमने फेल नाम की वर्ब को सेकंड फॉर्म को यूज़ किया है। कह रहा with modesty in her bones she oozes an enviably underrated elegance, something the tennis world is sure to see more and more of. कह रहा है मॉडेस्टी के साथ में अपनी बोन्स के। अब इसके दो मीनिंग है। एक तो अभी हड्डियां पक्की नहीं हुई हैं, बहुत छोटी है, पच्चीस साल की है, अभी भी इमेच्योर है, बहुत छोटी एज में है, यंग एज में। दूसरा इसका मतलब ये भी हो सकता है बहुत कमज़ोर है वो, शरीर से बहुत दुबली पतली है। मोस्ट प्रोबेबली हम उसकी कम एज की बात कर रहे हैं, कमज़ोर तो स्पोर्ट्समैन वैसे होते नहीं है। तो कह रहे हैं छोटी सी उम्र में ही मॉडेस्टी इन हर बोन्स है ना, दूध के दांत अभी उसको उतरे नहीं है। कह रहे ऐसी एज में ये ऊज करती है, इससे टपकता है। और क्या टपकता है भाई? एक एनविबली अंडरस्टेटेड एलिगेंस, एक ऐसी एलिगेंस, एक ऐसी महानता, एक ऐसा स्प्लेंडर, एक ऐसी मैग्निफिसेंस जो कि अंडरस्टेटेड है, जिसको हम ज़्यादा स्टेट नहीं कर पाए हैं, जिसको जो ज़्यादा लाइमलाइट में नहीं ला पाए हैं, है ना, जिसको ज़्यादा मीडिया में कवरेज नहीं मिली है। और ये ऐसी है जो एनविएबली है, जो डिजायरेबली है। एनविएबल आप देख चुके हो ना, डिजायरेबल हो, जिसको सबको, जिसको सबको एनवी, एनवी हो जिस चीज़ को लेकर के। तो कह रहे हैं इससे टपकती है ऐसी महानता जो सबके लिए डिजायरेबल है, लेकिन अभी तक जिसको कवरेज नहीं मिली है, अंडरस्टेटेड है। कह रहे एक ऐसी चीज़ भी है ये जिसको टेनिस वर्ल्ड श्योर है, पक्का है, देखेगा मोर एंड मोर ऑफ आने वाले टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा। तो अभी पच्चीस की है, अभी इसको तीस बत्तीस तक जाने दो, बहुत सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ेगी। इसकी एलिगेंस को हम अंडरस्टेटेड नहीं रखेंगे, इसको हम अच्छे से लाइमलाइट देंगे। समझ गए? शी की वर्ब है ऊज करना। ऊज के लिए मैं आपको एक छोटा सा फ्रेज दिखा देता हूँ। किसी चीज़ के रिसने को कहते हैं ऊज करना। वैसे तो बोतल में से पानी निकले तो वो ऊज़ करना कहलाता है, लेकिन ऊज़ करने का मतलब ये भी होता है आप में से कौन सी क्वालिटी सामने से दिख रही है। तो इसमें से ऐसी एलिगेंस ऊज़ करती है इस औरत में से, इस लड़की में से ऐसी चीज़ें जो है एमिट कर रही है। समझ गए ना? शी की वर्ब ऊज होगी, टेनिस वर्ड की वर्ब है इज, एनविबली मतलब डिजायरेबली, आप देख चुके इस वर्ड को, एलिगेंस मतलब महानता, अंडरस्टेटेड मतलब जिसको हमने ज़्यादा लाइमलाइट नहीं दिया है, अच्छे से स्टेट नहीं किया है।
थोड़ा सा मुश्किल था इसका आर्टिकल, कोशिश मेरी यही रही है कि हंड्रेड परसेंट आपको कहानी की तरह बताऊं। रोज़ अगर रेगुलर रहोगे तो ऐसे आर्टिकल्स पीस ऑफ केक बन जाएगा। सौ आर्टिकल पूरे तो करके देखो, रेगुलरिटी इज़ द की। ये आपका क्लोज टेस्ट था आज का, जो सारी चीज़ें सिखाई है वही की वही रिपीट होंगी। चौक एंड चीज़ क्या होता है भाई, एनविएबल क्या होता है, कब बनाना है हाइफनेटेड एडजेक्टिव, फेल फॉलन में क्या डिफरेंस है, ये एडवर्ब्स क्या कहलाती हैं, caveat, monumental, laid out, snuff out, इन फ्रेजल वर्ब के क्या मीनिंग है, वन ऑफ के बाद में प्लेयर लगाओगे, प्लेयर्स लगाओगे, है ना, वन ऑफ के बाद में क्या लगाओगे। जो सीखा है वही अप्लाई करना है। और मुझे लगता है जिसने मन से देखा होगा पूरी वीडियो को, कम से कम छः में से चार या पाँच नंबर आएंगे। इसका आपको आंसर मिलेगा इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में, आंसर को पिन कर रहा हूँ, मैच कर लेना और अपना स्कोर मुझे बताना आउट ऑफ सिक्स आपको कितना मिला। डिस्क्रिप्टिव का क्वेश्चन भी दिखा देता हूँ, वही सवाल है, क्या डिफरेंट एराज के प्लेयर्स को कंपेयर किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। तीन सेंटेंस में इसका आंसर करें। uh, मेरा डिस्क्रिप्टिव भी आपको मिल जाएगा फर्स्ट कमेंट में, मैं भी लिखने की कोशिश करता हूँ। रोज़ लिखो, सबका पढ़ो, मेरा भी पढ़ो और अपना पोस्ट करो। मुलाकात होगी अगली वीडियो में, पूरे मन से सीखा करो, रेगुलर रहो। Until then signing out.